नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से दाखबरदान न्यूज में मध्य प्रिदेश में चुनाबी खमासान मचा हुआ है चुनाबों की तारीक जैसे जैसे नज़िक आ रही है नेताओं की बयान बाजी और जन संपर्क दोनों तीज हो गए है फिर चाहे वह भाजपा हो या कांगरेस दोनों एक दूसरी को नीचा दिखाने में और तन जिकसने में पीछे नहीं हटते और इसी बीच रीवा के सिमरिया बिदान सभा की कांगरेस प्रत्यासी अभैमिस्रा का एक बयान काफी तेजी से वायरल हो रहा है जिसमें वो एबीजेपी पर जम कर निसाना साज़ते हुए नजर आ रहे हैं तो चलिए आपको पूरी खबर बताते हैं मैं हूँ आपके साथ सिवं कुस्वाहा और आप देख रहे हैं दा खबरदान नियोज रीवर जिली की सीमरिय अबिदान सवाच्षेतर से कांग्रेस पार्टी के उमेदबार अभैमिस्रा ने भारती यंता पार्टी की लोगों को आड़े हाथों लेते हुए कहा कि सरकार ने उन्हें ही नहीं बकसा जिसके दम पर 18 साल तक मत्यप्रदेश में राज किया अभैमिस्रा का कहना है कि भारती यंता पार्टी ने अन्न दाताओ यानि की किसानों को जम कर छला है अपने जन संपर कभियान के दोरान कई जगह अब एमिस्टर ने इस पश्ट रूप से आरोप लगाया कि जब बनी का समय होता है तब किसानों को सहकारी समितिया से खाद नहीं मिलती जब खेट सीचने का मोसम आता है तब किसानों को नहर से पानी नहीं मिलता अब ऐसे में किसान का जीब को पार्जन तैसे हो प्रदेश के मुख्य मंद्रिर सिवराज सिंग चोहान अपने आपको किसानों का बेटा बताते हैं लेकिन किसानों की समस्या सुनने का टाइम नहीं है पिछले 5 साल से भाजपा के जन प्रतिनिदी ने किसानों के साथ किस तरह बरताओ किया है यह सब आपके सामने है जर मोहरा कांड को लोग अभी तक ने बुला पाए हैं महिला किसानों के साथ अत्या चार हुआ मारपीट तक हो गई यह पूरा घटना क्रम किसके इसारे पर हुआ छेतरी पूरी जनता सब जानती है गाउं में आता हूं तो लोग बताते हैं कि नहर में पानी तब आता है जब आधी फसल सूखने की कगार पर पहुँच जाती है अब यह मिस्टर ने आगे कहा अभी ही देख लीजे खेतों में बुआई सुरू हो चुकी है और खाद का कहीं अता पता नहीं है 15 दिन पहले सरकार कह रही थी खाद का परियाप्त श्टॉक है इन्हों ने कहा कि भारती यंता पाल्टी को लोग पूरा जोटी जोट बोलते हैं इस दोरान कई किसानों ने अपने ब्याथा भी सुनाई मिस्रा ने भी भिन गाओं में जन संपर के दोरान ये भी सपष्ट किया कि रिवा जिले में केवल सिमरिया बिधान सवा छेतर ही ऐसा इलागा है यो सिच्छा स्वास्थ के छेतर में कापी पिछड़ा हुआ है इसके लिए मैं पूरी ताकत लगाऊंगा और इस दोरान मिस् अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें शेयर करें और हमारी चैनल को सब्सक्राइब करें